हिंदु धरब में नौरात्रीका, बहुत बड़ा महत्व है नौरात्रीका ये महा पर्व देश भर में बड़े ही धूम धाम से मनाया जाता है और इसी दोरान जब अस्टमी और नौमी आती है तो सबी लोग हवन भी करते हैं हवन को कब करना है, कैसे करना है, हवन की विधी क्या है? आज हम आपको पूरा बताएंगे आप सभी लोग वीडियो पर बने रहीएगा, बिलकुल विडियो को इसकिप मत करिएगा दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, सेर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा दोस्तों ऐसी भी मानता है कि हवन के बिना नौरात्री की पूजा पूरी नहीं होती तो हवन की सही विधी और हवन का सही टाइम जानना आपके लिए बहुत जरूरी है तो नौरात्री में सबसे पहले जब आप हवन करना स्टार्ट करेंगे तो उससे पहले आपको हवन कुंड, आम की लकड़ी, चावल, जो, कलावा, शक्कर, गाय का घी, पान का पत्ता, काला तिल, सूखा नारिय, लौंग, इलाइची, कपूर, बतासा ये सारी चीजें आपको इकत्रित कर लेनी हैं, ये सारी हवन सामागरी हैं और आपको हवन करने का टाइम भी निश्चित करना होगा, सही मुहुरत पे ही आप हवन करें, ज्यादा तर नौरातरी का हवन, दुर्गा अस्टमी और महानोमी के दिन किया जाता है, इस साल दुर्गा अस्टमी 22 अक्टूबर रविवार को है, और महानोमी 23 अक्टूबर स इस दिन सरवार सिधियोग सुबां से लेकर साम तक हैं, ऐसे में इस दिन आप सुर्योदे के बाद महागोरी और सिधि जातरी पूजा करें, फिर उसके बाद हवन करें, हवन करनी की विधी क्या है, ये भी हम आपको फटफट बता जेते हैं ह καιन बाण करनी के लिए सबसे बाद में हवन कुंड पर अच्छत, फूल और चंदन आदी अर्पित करें इसके बाद हवन समगरी तयार कर लें इसमें घी, शक्कर, चावल और कपूर डालें फिर हवन कुंड में पूरफ, पश्चिम, उत्तर और दच्छिर दिसा की और चार आम की लकडी रख दें फिर इस बोलते हुए हवन समगरी से अगनी में आहूती दें हवन समपूर होने के बाद नो कन्याओं की पूजा करके उन्हें भोजन कराएं इसकी बाद उनके पैठ चूकर असिरवाद लें फिर कन्याओं को दच्छना या उपहार देकर स्रद्धा पूरवक विदा करें दोस्तों हुआ हुआ है